हेलो गाइस, वेलकम तू आवर चैनल लोड लीगल एटीव है, फार्मिंग में यूज किया जा सकता है स्पोर्ट्समेन 570, कई एक्सरीज भी आप इसमें फिट करा सकते हैं, जैसे प्लो माउंट, पैस्टिसाइड स्प्रेयर, कल्टिवेटर, डिस्क हैरो, यूटिलिटी कार्ट और कई एग्रिकल्चर इंप्लिम और भी कई सारी एक्सरीज के आप्शन्स हैं स्पोर्ट्समेन में, ये कई फार्मिंग एक्टिविटीज कर सकता है, जैसे पैस्टिसाइड स्प्रेयंग, स्वाइल टाइलिंग, कल्टिवेशन और फार्म प्रेड्यूस टोइंग, पोलारिस ने सबसे पहली एटीवी, 1985 में लॉंच की थी और आज ये दुनिया की सबसे फेमस एटीवी मैनुसेक्टर्स में से एक है, और ये इंडिकेटर, फ्रंडिक्स ब्रेक्स हैं, ग्रिल, पोलारिस का लोगो, और ये हेड्लैंप, और एक और हेड्लैंप, एलेक्ट्रोनिक पावर स्टेरिंग का स्टिकर, ट्र स्पोर्ट्समेन 570 मॉडल का स्टिकर, टू मिटर लेंथ है, 1.4 मिटर हाइट है, 220 केजी पे लोड कैपसिटी है, 191 केजी ड्राइवेट है, 280 mm ग्राउंड के रेंस है, और 556 केजी तक का वजन खीश सकती है, स्पोर्ट्समेन, पीछे 10 इंच और आगे 12 इंच के स्टील वी आगे 41 केजी और पीछे 82 केजी वजन केरी कर सकती है, स्पोर्ट्समेन, ये सॉल्ट फार्मिंग, टी प्लांटेशन्स और कर्ट फार्मिंग और एग्रिकल्चर फेंस लाइन्स इंस्पेक्शन के लिए बेस्ट है, पीछे भी ग्रिल दी गई है, टेल लाइट, इंडिकेट पीछे एट लिटर की स्टोरेज स्वेस मिलेगी, एग्जास्स टेल पाइप, साइड में ड्रम ब्रेक, इधर डिस्क ब्रेक, इंडिपेंडेंट सस्पेंशन है, ओन डिमांड फोर वील ड्राइज सिस्टम के साथ, आगे 21 सेंटीमेटर ट्राइवल के साथ, मैक पर्संस ट्रड सस्पेंशन मिलेंगे, और पीछे 24 सेंटीमेटर ट्राइवल के साथ, प्रोग्रेसिव रेट सस्पेंशन मिलेंगे, बड़े रियर सस्पेंशन है, इजी टोइंग के लिए, रोड साइड असिस्टेंस और एक सा इंजेक्शन और लिक्विट कूलिंग के साथ, 34 होर्स पावर है, 42 अनम टॉर्क है, 25 आवरेज मिलेगा, 17 लिटर के फियूल टैंक है, और 60 किलिमेटर पर आर के लिमिटेड टॉस स्पीड है, हैंडल बार, यह रोड लीगल मॉडल है, पोलारिस स्पोर्ट्समेन 570 ATV, ट्रैक्टर, तीन वील्स में डिस्क प्रेक हैं, और एक वील में ड्रम ब्रेक मिलेगा, और यह आगे पीछे लोडिंग केपेसिटी का स्टीकर, अमेरिकन कंपनी है, पोलारिस, आगे 41 केजी और पीछे 82 केजी वजन केरी कर सकते हैं, आप इस ATV में, पोलारिस लोगो, फोट स्टेफ, और यह ब्रेक, आल वील ड्राइव का स्टीकर, और यह है और आटोमेटिक ट्रांसमिशिन, स्पोर्ट्समेन का स्टीकर, यहां से बढ़ेंगे पैट्रोल, और यह विनाल अपॉस्ट्री, और यह है, इलेक्ट्रोनिक पावर स्टेरिंग, इंडिकेटर, हॉन, स्पीडोमेटर के बटन, लाइट के कंट्रोल, एंजन, किल स्टीक, रियर व्यू, मिरर, और यह 12V का पावर, यहां से ATV स्टार्ट होगी, और यह आल वील ड्राइब का कंट्रोल, रियर व्यू मिरर, और यह है डिजिटल इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर, जो दिखाएगा स्पीड, ओडोमेटर, टैकोमेटर, ट्रिपमेटर, गेर इंडिकेटर, फ्यूल, ओल वील ड्राइब इंडिकेटर, बैटरी लाइट्स, और कई इंफोमेशन, शांदार ब्लू लाइटिंग है, साइड में लाइट का बटन है, कई सारे वार्निंग लाइट्स है, आईए, आगे का बूट एरिया उपन करके देखते हैं, तो यहाँ आपको मिलेगी 23 लिटर की स्टोरेज स्पेस, और यह है एंजिन, सेट के नीचे दिया गया है, और यह रेडियेटर, सैक्स कंपनी का शॉक एज़ॉर्वर है, तो कैसे लगा आपको पोलारे स्पोर्ट्समेन 570 ATV, हमें कमेंट्स में बताईए, टैंक्यू, अजिए,